हेलो दोस्तों, welcome to अविरल ज्ञान धारा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Roaring Forties, Furious Fifties और Shrieking Sixtees के बारे में। हिंदी में Roaring Forties को गरजते चालीसा, Furious Fifties को प्रचंड पचासा और Shrieking Sixtees को चीखते साठा कहा जाता है। एक्चुअली ये सदर्न hemisphere में westerlies winds को latitude के अकॉर्डिंग दिए गए नाम हैं। हिंदी में कहें तो पछुआ पवनों के दक्षिणी गोलार्ध में अक्षांशों के अनुसार ये अलग-अलग नाम हैं। सदर्न hemisphere को वाटर hemisphere या जल गोलार्ध कहा जाता है क्योंकि वहाँ पर जल की अधिकता है, ज़्यादातर सागर फैले हुए हैं और लैंड बहुत ही कम है। आप देख सकते हैं नदर्न hemisphere में लैंड मास की अधिकता है। लैंड कम होने के कारण जब 30 से 60 डिग्री के बीच में westerlies बहती हैं तो बहुत ही ज़्यादा वेलोसिटी के साथ बहती हैं। उनको रोकने के लिए किसी भी तरीके का रेजिस्टेंस नहीं होता है। जब ये विंड बहती हैं तो ऐसा लगता है ये अलग-अलग तरीके के साउंड प्रोड्यूस कर रही हैं और उन्हीं साउंड को बेस बना करके latitude के अनुसार इन्हें अलग-अलग नाम दे दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। 40 डिग्री latitude या 40 डिग्री अक्षांश पर जब ये बहती हैं तो इन्हें गरजते चालीसा कहा जाता है। वैसे ही 50 डिग्री पर इन्हें Furious Fifties या प्रचंड पचासा कहा जाता है। 60 डिग्रीज के आसपास इन्हें स्क्रीमिंग सिक्सटीज़ या Shrieking Sixtees कहा जाता है, जिसको हिंदी में चीखते साठा कहते हैं। दोस्तों, जैसे जैसे westerlies हाई latitudes की तरफ जाती हैं, इनकी विंड वेलोसिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जाती है, इसीलिए इन्हें अलग-अलग latitudes पर अलग-अलग नाम दिए गए हैं। ये नाम एक्चुअली विंड वेलोसिटी को देख करके ही दिए गए हैं। पानी की सतह से जब हवा गुजरती है तो ये जो भी ध्वनियाँ निकलती हैं बहुत ही डरावनी होती हैं। सदर्न ओशन में ये खासकर सुनी जाती हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें आपको बताता रहूँगा। Thank you so much for watching.